नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग बढ़िया होंगे और इसी उम्मीद के साथ आज का वीडियो शुरू करते हैं। और आज हम लोग बात करने वाले हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का जो आज का मैच है, जो ऑस्ट्रेलिया वर्सेस श्रीलंका के बीच खेला जाएगा। और ये जो मैच होगा ना, ये ऑस्ट्रेलियन टीम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच होगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया को ये मैच जीतना पड़ेगा और ऑस्ट्रेलिया अगर इस मैच में हारता है तो कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलियन टीम आपको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से बाहर जाते हुए दिख सकती है। तो इंटरेस्टिंग मैच होगा, दोनों ही टीमें हैं वो मुझे लगता है बढ़िया परफॉर्मेंस यहां पे करने वाली है। लेकिन आपकी जो फैंटेसी की टीम है वो इस मैच के लिए कैसी होनी चाहिए, कौन से प्लेयर्स आपकी फैंटेसी की टीम में होनी चाहिए, आरोन फिंच इस मैच में क्या कर सकते हैं, मिचेल मार्श क्या कर सकते हैं, डेविड वार्नर की प्रायोरिटी क्या होगी, हसारंगा किस लेवल तक आपको इस मैच में दिखेंगे, सारा कुछ आगे इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो विदाउट एनी सेकंड स्किप के लास्ट तक वीडियो देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर में जो सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कीजिए, सब सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोग सबसे पहले देख सके। सो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। यहां से देखते जाइएगा, ये मैच है ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका का। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा डीपली इसको कवर करें उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज, और वो है हमारा Telegram चैनल। दोस्तों ये हमारा Telegram चैनल है। फाइनल अपडेट के लिए हर मैच की फ्री विनिंग टीम के लिए हमारे Telegram चैनल से जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। जो आप ये वीडियो देख रहे हैं इसके डिस्क्रिप्शन में जाओगे आपको वहां पर Telegram चैनल का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप लोग हमारे Telegram चैनल से जुड़ सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जरूर से आप लोग जुड़ जाइएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, ये एस यू वी कार है जो आपको माई इलेवन सर्कल हर मैच में दे रहा है। और कहीं ना कहीं अगर आप लोग रेगुलर खेलते हो तो इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आप लोग ये महिंद्रा एस यू वी कार जीत सकते हो हर मैच में। कैसे जीतोगे दोस्तों? माई इलेवन सर्कल आपको दे रहा है और माई इलेवन सर्कल का जो लिंक है ना वो डिस्क्रिप्शन में आपको दिया हुआ है। आपको उस लिंक पे क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद आप खेलते रहिए। टीम आपको आगे इस वीडियो में मिली जाएगी, आ, तो यहाँ पे आप लोग जीत सकते हैं। और उस लिंक से अगर आप लोग डाउनलोड करोगे ना तो आपको पंद्रह सौ रुपए का कैश बोनस भी मिलेगा। देखिए आपको कोई भी एप्लीकेशन पंद्रह सौ रुपए का कैश बोनस तो नहीं देगा, तो भाई पंद्रह सौ रुपए का कैश बोनस है, जरूर से आप लोग माई इलेवन सर्कल को डाउनलोड कीजिए, आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे। और अगर आप लोग डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से डाउनलोड करते हो और फर्स्ट डिपॉजिट करते हो तो आपको बीस परसेंट एक्स्ट्रा भी मिलेगा। यानी कि अगर आप लोग हजार डिपॉजिट करोगे आपको बारह सौ, दो हजार डिपॉजिट करोगे आपको चौबीस सौ रुपए मिलेंगे। तो जल्दी से जाइए माई इलेवन सर्कल को डाउनलोड कीजिए और एसयूवी प्लस बहुत सारे ऑफर्स आपके लिए फ्री में है, तो डाउनलोड कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है।
इस गेम में वित्तीय जोखिम की संभावना शामिल है और इसकी लत लग सकती है। कृपया जिम्मेदारी से और अपने जोखिम पे खेलें।
आगे बढ़ते हैं, आगे सबसे पहले वेन्यू को लेके बात करते हैं। देखिए पर्थ स्टेडियम, पर्थ स्टेडियम में मैच होगा, वेदर है वो अच्छा रहेगा, ओवरऑल मैच में दखलंदाजी बारिश की नहीं होनी चाहिए। पिच को लेके बात करते हैं, देखिए ये वर्ल्ड का सबसे फास्टेस्ट वेन्यू है, यहाँ पे पेस अच्छी है, यहाँ पे बाउंस अच्छा है, तो कहीं ना कहीं जो पेसर्स है वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल में रहेंगे। जी हाँ, पेसर्स है वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल में रहेंगे, तो पेसर्स पे आप लोग थोड़ा सा ज्यादा फोकस कर सकते हो। जैसे जैसे मैच प्रोग्रेस करेगा जो पिच है वो फ्लैट होता जाएगा और कहीं ना कहीं बैटिंग फ्रेंडली होता जाएगा। इस चीज का आप लोगों को ध्यान में रखना है। बाकी आपको कुछ स्टैट्स दिखाता हूं। तीन मैचेस खेले गए, तीन में से एक मैच है वो बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है और दूसरा मैच है, दो मैचेस है जो कि चेजिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। उसके अलावा फर्स्ट इनिंग्स का एवरेज स्कोर यहाँ पे है वो एक सौ बयालीस का रहता है। यहाँ पे आप लोग देखोगे एक सौ पचास से नीचे का स्कोर दो मर्तबा बना है, एक सौ पचास से नीचे का दो बार, और यहाँ पे एक सौ नब्बे प्लस है जो कि एक बार बना हुआ है। कहीं ना कहीं बाउंड्रीज की डायमेंशन थोड़ी सी बड़ी रहती है, तो जो हिटर्स है उनके लिए उतना इजी होता नहीं है। तो उन छोटी छोटी चीजों को अगर आप लोग इन वेन्यू पे लेके चलोगे तो उनका बेनिफिट आपको मिलता रहेगा हर मैच के दौरान। यहां पे देखिए रिसेंट के मैचेस आपको दिखा देता हूं। ये देखिए, ये दो हज़ार बाईस अभी बाईस अक्टूबर का मैच है। अफगानिस्तान ने एक सौ बारह किए थे और इंग्लैंड ने इस मैच को चेस कर लिया था। कहीं ना कहीं यहाँ पे इंग्लैंड भी फंस गया था। बारह विकेट पेसर्स को मिले थे, तीन विकेट स्पिनर्स को मिले थे। उसके अलावा इंग्लैंड ने दो सौ आठ किए थे, ऑस्ट्रेलिया दो सौ रन ही बना पाया, ग्यारह विकेट पेसर्स को मिली, एक विकेट स्पिनर्स को मिली। यहां पे पाकिस्तान ने एक सौ छह किए थे और श्रीलंका ने चेस कर लिया था। ये दो हज़ार उन्नीस का मैच है। यहां पे पेसर्स को सात विकेट और स्पिनर्स को यहां पे एक विकेट मिला। ओवरऑल दोस्तों जब आप इन तीनों मैचेस को देखोगे तो एक चीज देखना कि ये लो स्कोरिंग मैच है because कि अफगानिस्तान पहले बैटिंग कर रही है जो कि इंग्लैंड के कंपैरिजन में काफी वीक टीम है। उसके अलावा यहाँ पे देखोगे इंग्लैंड जब दो बढ़िया मैच टीमों का मैच हुआ तो वो हाई स्कोरिंग मैच हुआ। बाकी एक सौ पचास साठ, अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करेगी तो एक सौ साठ आप लोग मान के चलिए। तीसरी चीज, यहां पे पंद्रह विकेट्स गिरी, दस प्लस पांच पंद्रह, यहां पे नौ छह कितनी विकेट, पंद्रह विकेट्स गिरी यहां पे भी, यहां पे केवल आठ विकेट्स गिरी, वो भी केवल पाकिस्तान की लो स्कोरिंग मैच था। श्रीलंका ने बिना विकेट खोए चेस कर लिया था। तो अगर यहां पे आपको पंद्रह, सोलह, सत्रह या फिर चौदह इन रेशियो में अगर आपको विकेट्स देखने को मिल रही है तो कहीं ना कहीं आ, फिर ऑलराउंडर और जो बॉलर्स है वो थोड़े से ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इस चीज का भी आपको ध्यान में रखना है, यहाँ पे ज्यादा टारगेट आप लोग कर सकते हो। यहां पे देखिएगा पेसर्स को देखिएगा तीस विकेट्स मिली थी और यहाँ पे स्पिनर्स को केवल पांच, तो कहीं ना कहीं पेसर्स इंपॉर्टेंट है। हेड टू हेड में देखोगे दस मैचेस में से ऑस्ट्रेलिया ने आठ जीते हैं और श्रीलंका ने दो, तो ऑस्ट्रेलिया का टीम पलड़ा है वो भारी है। बाकी रिसेंट के कुछ मैचेस आपको दिखाता हूं, ये देखिए ऑस्ट्रेलिया ने एक सौ छिहत्तर किए, श्रीलंका ने चेस कर लिया था। यहां पे देखिएगा एक तो पथुम निशंका सत्ताईस रन करते हुए दिखे थे, असलंका ने छब्बीस किए थे, दसुन शनाका ने बढ़िया इनिंग्स खेली थी, तीक्षणा को दो विकेट और असलंका ने एक विकेट निकाला था। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से वार्नर ने उनतीस, फिंच ने उनतीस, मैक्सवेल सोलह रन किए थे, बाकी मार्कस स्टोइनिस ने अच्छी गेंदबाजी प्लस अच्छी बैटिंग की थी और यहाँ पे हैजलवुड को दो विकेट मिले थे। उसके बाद यह मैच हुआ, श्रीलंका ने एक सौ चौबीस किया, ऑस्ट्रेलिया ने इजीली चेस कर लिया। असलंका उनतीस के थे, कुशल मेंडिस ने छत्तीस किए थे। बाकी यहाँ पे आप देखोगे हसारंगा ने चार विकेट, थुसारा को एक विकेट और चमीरा को एक विकेट। फिंच यहाँ पे भी थोड़े से फ्लोप रहे थे, स्टार्ट मिला था, डेविड वार्नर फ्लोप रहे थे, मैक्सवेल ने बढ़िया किया था, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करके आए, वेड अच्छे थे, रिचर्डसन को चार विकेट। ये मैच हुआ, इस मैच में श्रीलंका ने एक सौ अट्ठाईस कर दिए, ऑस्ट्रेलिया एक सौ चौंतीस चेस कर गया। निशंका एवरेज थे, बढ़िया नहीं थे। असलंका ने तीनों मैचेस में परफॉर्मेंस किया है, तो असलंका एक बढ़िया ऑप्शन आपके लिए बन सकती है। गुनाथिलाका छब्बीस, उसके अलावा कुशल मेंडिस ने एक और हसारंगा को विकेट यहां पे मिला नहीं। फिंच ने इस मैच में बहुत बढ़िया इनिंग्स खेली थी, डेविड वार्नर ने बहुत बढ़िया इनिंग्स खेली थी, जीरो विकेट खो के ऑस्ट्रेलिया ने मैच जीता था। स्टार्क को तीन विकेट, हैजलवुड को चार विकेट और रिचर्डसन को यहां पे है वो एक विकेट मिला था। दोस्तों ओवरऑल देखोगे तो कहीं ना कहीं इस एक मैच में है वो श्रीलंका ने कंपीट किया, बाकी दोनों ही मैचेस में है वो श्रीलंका कंपीट नहीं कर पाया था और ऑस्ट्रेलिया के सामने कंपीट करना उतना इजी श्रीलंकन टीम के लिए होगा नहीं, तो कहीं ना कहीं आप फेवरेट है वो ऑस्ट्रेलियन टीम को लेके जा सकते हो। यहां से इंपॉर्टेंट असलंका एक श्रीलंका की तरफ से एक ऐसा बंदा आपको दिख रहा है इन मैचेस में जिसने तीनों मैचेस में श्रीलंका की तरफ से बढ़िया परफॉर्मेंस दी है, तो ये आपके लिए एक गेम चेंजर बन सकते हैं असलंका। बाकी फिंच को काफी लोग ब्लॉक करने वाले हैं, मतलब मेरा मतलब है ड्रॉप करने वाले हैं। फिंच यहाँ पे भी सॉरी यहाँ पे भी उनतीस कर गए थे, यहाँ पे चौबीस कर गए थे, बट यहाँ पे इकसठ नाबाद, तो आप अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते हो। जी हाँ, आप अंडर एस्टिमेट है वो नहीं कर सकते। बाकी यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन टीम की playing eleven David Warner, Aaron Finch, उसके अलावा मिचेल मार्श है, ग्लेन मैक्सवेल है, मार्कस स्टोइनिस, टिम डेविड, उसके अलावा मैथ्यू वेड है, पैट कमिंस है, मिचेल स्टार्क है, एडम जंपा, जैस हेजलवुड। यहाँ पे स्टार्क और जो पैट कमिंस है वो डेथ में गेंदबाजी करते हैं। बाकी सोलहवां से सत्रहवां और आपको ये दोनों बंदे भी जो है एडम जंपा और जो हेजलवुड है ये भी आपको डालते हुए दिखेंगे, तो आप इसको डेथ ही बोल सकते हो सोलह सत्रह अगर वो ओवर डाल रहे हैं। बाकी फुल स्टैट्स की बात करते हैं, और डेविड वार्नर तीन मैच में इकसठ का एवरेज है इस वेन्यू पे, तो अच्छा खेलते हैं। अट्ठाईस इट्ठावन का एवरेज सोलह मैच में श्रीलंका के अगेंस्ट, तो श्रीलंकन टीम को पसंद करते हैं। रिसेंट फॉर्म काफी बढ़िया इनका रहा है। बाकी लास्ट मैच में पांच रन बना के आउट हुए और एक मारने वाली गेंद पे ये है वो जल्दी आउट हुए थे। बाकी मेरे लिए ये एक बहुत बढ़िया कैप्टनसी चॉइसेस इस मैच में रहने वाले हैं। आरोन फिंच का देखोगे चौसठ का एवरेज है इस वेन्यू पे, दो मैच में चौसठ रन, काफी बढ़िया। श्रीलंका टीम के अगेंस्ट उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन एवरेज परफॉर्मेंस कर देते हैं, बीस है, पच्चीस है, तीस है, यहां से निकल जाता है। रिसेंट फॉर्म उतना बढ़िया नहीं है, एक ये छिहत्तर रन की इनिंग जरूर निकली, बाकी उस लेवल के दिखे नहीं। बाकी जो ऑस्ट्रेलिया जो श्रीलंकन टीम है वहां पे थोड़ी सी इनस्विंग में थोड़ी सी दिक्कत है, उतने कुछ है नहीं। हाँ थोड़ा बहुत है वो बिंद्रा फर्नांडो जरूर कर लेते हैं, बाकी स्विंग नहीं है, तो शायद ये पावर प्ले में अच्छा कर जाए। जी आरोन फिंच है वो पावर प्ले में अच्छा कर जाए। बाकी मिचेल मार्श है, छत्तीस का एवरेज इनका रहता है श्रीलंका के अगेंस्ट, दो मैच में ग्यारह रन है। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो भैया इनको स्टार्ट मिल रहा है। जी हाँ छत्तीस, पैंतालीस, पैंतीस, इस मैच में सोलह रन बना के आउट हुए। तो फर्स्ट बैटिंग में आप मिचेल मार्श को कैप्टनसी दे सकते हो, सेकंड में चेजिंग के दौरान मत देना। ग्लेन मैक्सवेल बारह मैच में इक्यावन का एवरेज है और छह विकेट भी है। रिसेंट फॉर्म देखोगे कुछ खास नहीं है, लेकिन लास्ट मैच में थोड़ा सा स्टार्ट इनको जरूर मिला। तो मैक्सवेल आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, लेकिन अगर ऑस्ट्रेलियन टीम पहले बैटिंग करती है तो मेरे भाई आप इनको कैप्टनसी दे सकते हो, because सामने वाली टीम में दो तीन लेफ्ट हैंडीज है, वहां पे आपको गेंदबाजी करते हुए दिख सकते हैं। मार्कस स्टोइनिस का देखोगे एक मैच में पैंतीस का एवरेज, एक विकेट है, आठ मैच में उनतीस का एवरेज प्लस तीन विकेट श्रीलंका के अगेंस्ट। रिसेंट फॉर्म देखोगे लाजवाब इन्होंने गेंदबाजी की है, लास्ट मैच में इनको ऑफकोर्स विकेट नहीं मिला, लेकिन लास्ट मैच में इन्होंने पूरे चार ओवर डाल दिए थे। लास्ट मैच में इन्होंने पूरे चार ओवर डाल दिए थे। बट इस मैच में अगर ऑस्ट्रेलियन टीम पहले बैटिंग करेगी तभी मैं आपको सजेस्ट करूंगा चेजिंग के दौरान आप स्टोइनिस को ड्रॉप कर सकते हो। टिम डेविड एक आपके पास एक ऑप्शन है, फर्स्ट बैटिंग में आप जी एल में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में सजेस्ट नहीं करूंगा, एक मैच में जीरो है। बाकी यहाँ पे श्रीलंका के अगेंस्ट खेले नहीं है। मैथ्यू वेड काफी नीचे आते हैं, जी एल में लेना चाहो ले सकते हो। बाकी मैं आपको मैथ्यू वेड उतना सजेस्ट करूंगा नहीं। बाकी पैट कमिंस काफी लोग ड्रॉप करके चलेंगे। श्रीलंका के अगेंस्ट नौ मैच में बारह विकेट है। रिसेंट में देखोगे उतनी खास गेंदबाजी पैट कमिंस से हुई नहीं है, यहाँ पे दो विकेट जरूर है। बाकी लास्ट के चार मैचेस में केवल और केवल दो विकेट पैट कमिंस को मिले हैं। यहाँ पे मुझे लगता है कि जी एल प्लस एस एल दोनों में आप इनको लेके जा सकते हो, ये एक डिफरेंशियल पिक गेम चेंजर बन सकते हैं। मिचेल स्टार्क एक मैच में दो विकेट है यहाँ पे इस वेन्यू पे पर्थ पे, दस मैच में चौदह है श्रीलंका के अगेंस्ट। रिसेंट में इन्होंने भी पांच मैचेस में कुछ किया नहीं है, एक मैच में जरूर चार विकेट थी, उसके अलावा बढ़िया गेंदबाजी नहीं हुई है। फर्स्ट बॉलिंग में ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एडम जैम्पा ले सकते हो भैया, बारह में इक्कीस है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे दो विकेट जरूर है, आ, कुछ खास गेंदबाजी इनसे भी देखने को मिली नहीं है। बाकी स्पिन थोड़ा सा श्रीलंका टीम अटैक करने को देख सकते हैं because अच्छा खेल लेती है स्पिन को, that's why Adam Zampa wicket ले सकते हैं। हैजलवुड अच्छी बाउंस, मतलब एक हार्ड लेंथ पे गेंदबाजी करते हैं हैजलवुड। सात मैच में चौदह विकेट है श्रीलंका के अगेंस्ट, मतलब श्रीलंका को परेशान करके रखते हैं। रिसेंट में लास्ट मैच में इसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इन्होंने दो विकेट निकाले, तो मेरे लिए अगर आप इनको कैप्टनसी भी देना चाहो दे सकते हो because Sri Lankan team को ये काफी हार्ड लेंथ पे गेंदबाजी करते हैं, उतना इजी इनको मारना होता नहीं है। बाकी स्टीवन स्मिथ है, Kane Richard Kane Richardson, Ashton Agar, Cameron Green, ये आपको बेंच पे दिखेंगे। अगर इनमें से कोई खेलता है बेटर ऑप्शन आपके लिए रहेगा। श्रीलंकन टीम कुशल मेंडिस, डिसिल्वा, असलंका, अशेन भंडार, उसके अलावा राजपक्षा, दसुन शनाका, वनिंदु हसरंगा, करुणा रत्ने, थिक्शना, फर्नांडो और लहिरू कुमारा, ये ग्यारह प्लेयर्स आपको दिखेंगे। जी हाँ, थोड़े से इंजर्ड है निशंका, अगर वो आते हैं तो वो खेल सकते हैं। डेथ में गेंदबाजी फर्नांडो डाल लेते हैं डेथ में गेंदबाजी, बाकी डेथ में गेंदबाजी करने के लिए इनको थिक्शना और हसारंगा की जरूरत पड़ती है, अदरवाइज करुणा रत्ने और फर्नांडो आपको डेथ में डालते हुए दिख सकते हैं। बाकी लहिरू कुमारा के पास अच्छा पेस भी है, जी हाँ अच्छा पेस है। डिसिल्वा भी कर लेते हैं लेकिन लेफ्ट हैंड ही होंगे, वहां पे गेंदबाजी कर लेते हैं, जो कि यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन टीम के साथ पास इतने ज्यादा है नहीं स्टार्टिंग में। कुशल मेंडिस यहाँ पे देखोगे सोलह का एवरेज है ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट और रिसेंट फॉर्म लास्ट मैच में अड़सठ रन करके आए हैं, शायद आयरलैंड के अगेंस्ट ये मैच था। आ, दोस्तों मैक्सिमम लोग इनको लेके जाएंगे, हम ड्रॉप नहीं कर सकते। क्यों क्यों ड्रॉप नहीं कर सकते? Because wicket keeping में आपको मैथ्यू वेड मिलेंगे, लेकिन अगर फर्स्ट बैटिंग करती है ऑस्ट्रेलियन टीम वहां पे ड्रॉप कर सकते हो। और मुझे नहीं लगता कि जो कुशल मेंडिस है वो बीस या पच्चीस रन से ज्यादा पहुंच पाएंगे। तो कुशल मेंडिस आप देख लेना। धनंजय डिसिल्वा दो मैच में सैंतीस का एवरेज, जीरो विकेट है। लास्ट मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस रही, इकतीस प्लस एक, यहाँ पे तैंतीस भी है, यहाँ पे सत्रह प्लस एक है, तो धनंजय डिसिल्वा एक इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं। बाकी चरित असलंका का देखोगे नौ मैच में बाईस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म लास्ट मैच में इकतीस किए थे नाबाद, उससे पहले भी इकतीस। बाकी आउट ऑफ फॉर्म रहे हैं, लेकिन अब भी थोड़ा सा अच्छे टच में दिखे हैं लास्ट के दो मैचेस में, तो असलंका एक गेम चेंजर आपके लिए बन सकते हैं। असेन भंडारा मैं आपको स्मॉल लीग में सजेस्ट नहीं करूंगा, सोलह का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म देखिए लाजवाब दिख रही है, चालीस नाबाद, तीस है, सत्ताईस नाबाद, सैंतीस नाबाद, रिसेंट फॉर्म बढ़िया है, तो असेन भंडारा आपके पास एक ऑप्शन है, आप किसी को भी ड्रॉप करके ले सकते हो। अगर आप लोग चाहो तो डिसिल्वा को भी ड्रॉप करके आप लोग ले सकते हो असेन भंडारा को। राजपक्सा एक बहुत बढ़िया बल्लेबाज है श्रीलंकन टीम में, बीस का एवरेज है ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, रिसेंट फॉर्म उतनी खास नहीं है, यहाँ पे इकहत्तर जरूर है, थोड़ा सा अटैक करना पसंद करते हैं, लेकिन ये जो वेन्यूज है ना ऑस्ट्रेलिया के, ये ये जो राजपक्षा है ना इसके थोड़े से बोलते हैं ना कि वो नहीं है, क्योंकि ये अटैक करना पसंद करते हैं और आप ऑस्ट्रेलिया में जाके हर बॉल पे अटैक नहीं कर सकते हो। उसके बाद दसुन सन्नाका कैप्टन है, बहुत बढ़िया प्लेयर है भैया, देखिए बारह मैच में इकतीस इक्कीस का एवरेज है, चार विकेट है। और अगर ऑस्ट्रेलियन टीम पहले बॉलिंग कर रही है, सुन लेना, ऑस्ट्रेलियन टीम पहले बॉलिंग कर रही है, श्रीलंका पहले बैटिंग कर रही है, दसुन शनाका का आपको सिलेक्शन कम मिलेगा, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी दसुन शनाका आपकी टीम में होने चाहिए अगर श्रीलंकन टीम पहले बैटिंग कर रही है, इस चीज का ध्यान में रखना। चेजिंग के दौरान भी आप ले सकते हो, बाकी फर्स्ट बैटिंग में दसुन शनाका होनी चाहिए। वनिंदु हसरंगा आठ मैच में बारह विकेट निकाल चुके हैं, रिसेंट में देखोगे हर मैच में लाजवाब दो विकेट, पांच प्लस तीन, तीन विकेट, यहाँ पे एक विकेट, तो वनिंदु हसरंगा एक इंपॉर्टेंट पिक है। मैक्सिमम लोग अगर ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट मैच नहीं होता तो कैप्टनसी देके जाके। गेम चेंजर में करुणारत्ने आपके पास एक ऑप्शन है, आठ मैच में तीन विकेट और नौ का एवरेज है, रिसेंट में लास्ट मैच में एक विकेट, जीरो जीरो, यहाँ पे एक विकेट जरूर मिला। और कहीं ना कहीं अगर ऑस्ट्रेलियन टीम पहले बॉलिंग कर रही है या फिर श्रीलंकन टीम पहले बॉलिंग कर रही है, आप किसी भी ऊपर के बैट्समैन को ड्रॉप करके इन दो बंदों के साथ जरूर जा सकते हैं, जिसको करुणारत्ने और दसुन शनाका बोलते हैं। अगर स्मॉल लीग में इस चीज को ना करते हो, स्मॉल लीग में भी कर सकते हो, बाकी जी एल में जरूर ट्राई करना। तीक्षणा लाजवाब गेंदबाजी कर रहे हैं, नौ मैच में सात विकेट है, रिसेंट में देखिए लाजवाब गेंदबाजी की है तीक्षणा ने। बैनर ऑफ फर्नांडो एक मैच में दो विकेट है, यहाँ पे देखोगे लास्ट के चार मैचेस में हर मैच में विकेट मिला है, लेकिन उतनी पेस इनके पास नहीं है। बाकी लहिरू कुमारा इनके पास अच्छी पेस है, चार मैच में पांच विकेट, यहाँ पे देखोगे हर मैच में विकेट मिला है, लेकिन ऑस्ट्रेलियन जो टीम है वो पेस खेलना पसंद करती है, इस चीज का भी आपको ध्यान में रखना है कि ऑस्ट्रेलियन टीम पेस खेलना पसंद करती है। यहां से पथुम निशंका, प्रमोद मधुशन, कुशल रंजिता, जाफरी वंडेसराय, ये प्लेयर्स आपको बेंच पे दिखेंगे। यहां से पथुम निशंका आ सकते हैं, बाकी प्रमोद मधुशन और पथुम निशंका है वो इंजर्ड है। उसके अलावा प्लेयर्स बेटर दोस्तों सबसे पहला नाम यही आपको दिखेगा, चार मर्तबा आउट कर चुके हैं वनिंदु हसरंगा आरोन फिंच को।
दोस्तों आरोन फिंच ने वनिंदु हसरंगा के अगेंस्ट स्ट्रगल किया है, बाकी स्टार्टिंग में कोई ऐसा गेंदबाज नहीं है जो आरोन फिंच के लिए प्रॉब्लम कर जाए, तो पावर प्ले में वो पैंतीस पैंतीस रन कर सकते हैं। एक बार आउट किया है यहाँ पे थिक्सना ने आरोन फिंच को, आरोन फिंच को लहिरू कुमारा ने दो बार आउट किया है, सत्रह में इकतीस, स्ट्राइक रेट दो सौ के करीब है। डेविड वार्नर को हसरंगा ने एक बार आउट किया है, अच्छा खेले हैं डेविड वार्नर, सैंतीस में सात। महेश तीक्ष्णा ने डेविड वार्नर को दो बार आउट किया है और ये एक बढ़िया बैटल आपको दिखेगा, पावर प्ले में भी आपको ये बैटल देखने को मिल सकता है। ग्लैन मैक्सवेल को महीश तीक्ष्णा ने दो बार आउट किया हुआ है। उसके अलावा ग्लैन मैक्सवेल को हसारंगा, ये लेग स्पिन से दिक्कत रहती है भाई ग्लैन मैक्सवेल को, क्योंकि इनको यजुवेंद्र चहल ने भी काफी दिक्कतें इनके लिए की हुई है, इस चीज को ध्यान में रखना। ग्लैन मैक्सवेल को यहाँ पे आप लोग सॉरी यहाँ पे कुशल मेंडिस को मिचेल स्टार्क ने एक बार आउट किया हुआ है। उसके अलावा यहां से देखोगे मिचेल स्टार्क ने है वो आ, कुशल मेंडिस को है सॉरी मिचेल स्टार्क ने दो बार आउट किया हुआ है। उसके अलावा यहां से राजपक्सा को हैजलवुड ने है वो एक बार आउट किया हुआ है। पैट कमिंस ने राजपक्सा को है वो एक बार, आ, बाकी यहाँ पे पैट कमिंस ने असलंका को एक बार, दसुन सनाका को हैजलवुड ने है वो दो बार आउट किया हुआ है। तो दसुन सनाका ने थोड़ा सा स्ट्रगल किया है हैजलवुड के अगेंस्ट और ये आ, दिख सकते हैं आपको आमने सामने। अब हमारी टीम कैसी होनी चाहिए, उससे पहले दोस्तों लाइक चाहिए यार, आपका सपोर्ट चाहिए। आपका सपोर्ट ऐसे ही है कि आप वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, जिसने भी लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए। एक हजार लाइक का टारगेट है, जल्दी से आप लोग कंप्लीट कीजिए। टीम टीम देखिए कुछ कुशल मेंडिस है, देखिए कुशल मेंडिस है यहाँ पे, जिनको आप अगर चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो, बट विकेट कीपिंग से हमें यही लेने पड़ेंगे। उसके अलावा मिचेल मार्श है, डेविड वार्नर, असलंका है, आरोन फिंच है, ये चार प्लेयर मैंने बैटिंग सेक्शन से। हसारंगा है, मार्कस स्टोइनिस है, उसके अलावा ग्लैन मैक्सवेल है। आप मार्कस स्टोइनिस को चेजिंग के दौरान ड्रॉप कर सकते हो, जी हाँ, मार्कस स्टोइनिस को चेजिंग के दौरान ड्रॉप कर सकते हो। आप इनमें से किसी मार्कस स्टोइनिस को ड्रॉप करके आप एक एक्स्ट्रा गेंदबाज ले सकते हो ऑस्ट्रेलियन टीम का, या फिर आप फेवर कर सकते हो दसुन शनाका को। पैट कमिंस है, महीश तीक्ष्णा, जोश हैजलवुड, ये ग्यारह प्लेयर्स आपको दिखेंगे। कैप्टनसी मैंने डेविड वार्नर को दी है, वाइस कैप्टनसी मैंने हैजलवुड को दी है। बाकी फर्स्ट बैटिंग में कैप्टनसी आप डेविड वार्नर को और वाइस कैप्टनसी आप ग्लेन मैक्सवेल को दे सकते हो। बाकी यहाँ पे भी आपके पास एक ऑप्शन है, बट मैं आपको ज्यादा ये दो सजेस्ट करूंगा, इस चीज का आपको ध्यान में रखना है। बाकी दोस्तों ये एक इनिशियल टीम है, इसमें पॉसिबल चेंजेस हो सकते हैं, तो इसके लिए हमारे Telegram चैनल से जुड़ जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो आया हो पसंद तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।